आज हम आपको बेजनात मंदिर का इतिहाद बागे शुरम के बारे में जानकारे देंगे हर मंदिर हिंदू के लिए बहुत ही पवित्र होता है लेकिन कुछ मंदिर ऐसे होते हैं जो की बहुत ही खास होते हैं उनहीं मेंसे यह मंदिर है बेजनात जो की उत्राखंड में है और बागे शुर जिले में इस्थित यह प्रसित वेजनात मंदिर है बेजनात मंदिर कुमाउ कत्तेपूरी राजा द्वारा बागेशुरम जिले में करीब 1150 इस्वी में गोतमी नदी के किनारे पर बनाया गया था यह मंदिर 1126 मीटर की उचाई पर गोतमी नदी के बाएं किनारे पर हिस्तित है यह मंदिर विशाल पाशान सिलाओं से बनाया गया है वेजनात में यात्रा करने के लिए सबसे महतपूर्ण जगाओं में से एक है 12 सदी में बना इतिहास्तिक एवम महतपूर्ण वेजनात मंदिर है ऐसे मानिता है कि शिव और पार्वती ने गोतमी वे गरुण गंगा नदी के संगम पर विवहाद रचाया था वेजनात को पहले कार्तिक केयरपूर्ण के नाम से जाना जाता था जो की 12 और 13 अपतावदी में कत्यपूरी वंश की राजधानी हुआ करती थी शिव वेद्यनात के लिए समर्पित भगवान की चिकित्सको वेजनात मंदिर वास्तम में एक मंदिर है जो की शिव गडेश पार्वती चंदिका कुबे सूर्य और ब्रह्मा की मूर्तियों के साथ कत्यपूरी राजा द्वारा बनाये गया है इसके अलावा वेजनात शहर भी मंदिर से अपना नाम रखता है महंत के घर के ठीक नीचे मुखे मंदिर के रास्ते में ब्रामणी मंदिर है जिसके बारे में पुरानिक कथा यह है कि मंदिर में एक ब्रामण महिला द्वारा निर्मित शिवलिंग भगवान शिव को समर्प थी वेजनात मंदिर का इतिहास बागशुरम में इस तिर वेजनात मंदिर के साथ बागनात मंदिर के भी दर्शन जरूर करने चाहिए क्योंकि बागनात मंदिर वेजनात मंदिर के समान पूरणा कथाओ धार में किस्तल है तो आपको इस वीडियो को देखकर पता चल गया होगा कि वेजनात मंदिर किस तरह बना था क्या इसका इतिहास से कहा पर है यह सब जानकरिया आपको इस वीडियो को देखने के बाद मिल गई होगी